हेलो गाइस, मैं Poonam Gulati स्वागत करती हूँ आप सभी का आपकी अपनी किचन में, जिसका नाम है swad punjabian da। और आज हम बनाएँगे दाल मखनी, जिसे हम मूंग साबुत दाल से बनाएँगे।
दाल मखनी सभी की फेवरेट होती है और इसे बनाने के लिए इसे एक घंटा पानी में, गर्म पानी में भिगो कर रख दें। वैसे अगर आप रात भर भिगोएँगे तो ये जल्दी बन जाएगी। इस तरह एक घंटे बाद ये देखिए, ये मैंने ली थी, ये पौना कटोरी मैंने मूंग साबुत लिए थे और ये एक चौथाई कटोरी हमने राजमा लिए थे। इसे भिगो दिया था एक घंटे के लिए। ये देखिए इस तरह से अब ये दाल और राजमा इस तरह से फूल गए हैं थोड़े। अगर आप इसे रात भर भिगोएँगे तो ये जल्दी बन जाएगी। ये देखिए, और अब हम एक कुकर में पाँच कटोरी इसी नाप वाली पानी लेकर इसे उबाल देंगे और इसमें डाल देंगे ये हम राजमा और दाल इस तरह से, और इसे उबलने देंगे। और मैं कई बारी बताती हूँ, जब दाल बनाते हैं हम, इसके ऊपर ये जो झाग आ जाती है उबलते समय, इसे आप निकाल दें। हमेशा आप दाल को जब भी बनाएं इसमें से झाग आप जरूर हटा दिया करें। और अब हम इसमें डाल देंगे ये तीन चौथाई चम्मच हमने इसमें नमक डाल दिया है, आधा चम्मच हमने हल्दी डाली है, एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच हम इसमें देसी घी डाल देंगे। और फिर इसे हम पाँच या छः सीटी आने तक हम इसे कुक करेंगे। और ये पाँच छः सीटियाँ आ गई हैं। ये देखिए हमारी दाल बिल्कुल तैयार है। ये राजमा और ये दाल बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम तड़का तैयार करेंगे। इसके लिए एक कढ़ाई में हम एक service spoon Oil डालेंगे और इसमें डालेंगे एक तेज पत्ता, एक हरी इलायची, एक काली इलायची, मोटी इलायची से बोलते हैं, तीन लौंग और एक चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे।
जैसे ही जीरा फ्राई होगा इसमें डाल देंगे हम एक बड़ा प्याज।
इसे बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें, आप चाहे तो इसे चॉप भी कर सकते हैं। और अब हम इसे भी फ्राई करेंगे। इसे हम दो तीन मिनट फ्राई करेंगे और फिर इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच लहसुन और एक चम्मच अदरक, यानी हमने दो चम्मच डाल दिए हैं लहसुन अदरक के, इसको हमने क्रश कर लिया है। इस तरह से लहसुन अदरक से इस दाल का टेस्ट काफी अच्छा आता है। और अब डाल देंगे हम इसमें एक चम्मच Butter, यानी मक्खन डाल देंगे। लहसुन अदरक जब मक्खन में फ्राई होता है तो इसका फ्लेवर भी बढ़ जाता है और काफी अच्छा लगता है इसका टेस्ट। तो अब ये देखिए ये भुन गया है, इसे हमने गोल्डन फ्राई करना है। ये देखिए गोल्डन फ्राई हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे हम तीन चौथाई चम्मच नमक, आधा चम्मच हम इसमें लाल मिर्च डाल देंगे, तीन चौथाई चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे और इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। जैसे ये थोड़ा सा मसाला भून जाएगा, इसमें डाल देंगे हम तीन चौथाई चम्मच दालचीनी का पाउडर। आप साबुत दालचीनी ना डालें, इसका पाउडर ही डालें। दाल मखनी में दालचीनी का पाउडर डालना बेहद ज़रूरी है क्योंकि असली स्वाद इसी से ही आता है। और इसके बाद हम डाल देंगे ये तीन टमाटर और दो हरी मिर्च का हमने पेस्ट बना लिया था इस तरह से। इसे भी अच्छी तरह से हमने फ्राई करना है जब तक कि जो मसाले का तेल है वो मसाले से अलग ना हो जाए। ये देखिए, ये अब तेल अलग हो गया है तो इसमें डाल देंगे हम ये दाल। इस तरह दाल डाल देंगे हम और इसको थोड़ा सा फिर से फ्राई होने देंगे, मिक्स कर लेंगे और फिर हम मैशर से इसको थोड़ा थोड़ा सा मैश कर लेंगे। ज़्यादा मैश नहीं करेंगे, बस हल्का हल्का इसको मैश करेंगे इस तरह से। ये देखिए, और इसमें डाल देंगे एक चम्मच दाल मखनी मसाला। आप चाहे तो घर का मसाला इसमें डाल सकते हैं। इस तरह इसे मिक्स कर देंगे और अब हमने इसमें एक छोटा सा तड़का लगाना है। ये देखिए, हमने एक चम्मच देसी घी गरम करा है और इसमें दो हमने हरी मिर्च डाल दी है जिसे कट लगा दिया था हमने, और दो साबुत लाल मिर्च डाल दी है। और अब ये हमारा तड़का तैयार है, इसे हम डाल देंगे दाल मखनी में और इसके ऊपर हम डाल देंगे अब कटा हुआ हरा धनिया। जब भी आपका मन करे दाल मखनी खाने का और उड़द की दाल नहीं खानी तो आप इसे मूंग साबुत दाल से बनाएं, खाएं, इंजॉय करें और इसे पनीर और मक्खन से सजाएं। बाय।